क्लास टेंथ में हम पढ़ रहे थे chapter 1। आज हम पढ़ेंगे बैलेंस एक केमिकल इक्वेशन। ये जो केमिकल इक्वेशन है हम अलग-अलग एग्जाम्पल लेके करेंगे। हमने लास्ट टाइम भी बताया था कि हमने एक केमिकल इक्वेशन बैलेंस की थी, जिंक और एच टू एस ओ फोर के साथ में Z N S O four plus H two. ये बताया था कि जो केमिकल रिएक्शन है ये बैलेंस है ऑलरेडी, लेकिन हम आज एक ऐसी केमिकल रिएक्शन लेके चलेंगे जो ऑलरेडी बैलेंस नहीं है, पहले से बैलेंस नहीं है, हमने उसको बैलेंस करना पड़ेगा। तो देखते हैं हम। Let us try the balance the following chemical equation. Iron F E plus H two water, तीर का निशान F E three O four plus H two. तो यहाँ पर हम जो ये केमिकल रिएक्शन लेके चल रहे हैं ये बैलेंस नहीं है। देखते हैं हम लेफ्ट हैंड साइड में एरो के और राइट हैंड साइड एरो के। तो यहाँ पर देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में एफ ई वन है और यहाँ पे एफ ई कितने हैं, थ्री हैं, और यहाँ पे हाइड्रोजन दो हैं, तो यहाँ पर भी हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन एक है तो यहाँ पर ऑक्सीजन चार हैं। तो हम इस इक्वेशन को स्टेप बाय स्टेप बैलेंस करेंगे। Step 1, to balance a chemical equation first draw boxes around each formula, do not change anything inside the boxes while balancing the equation. हमने क्या किया, ये जो इक्वेशन हम लेके चल रहे हैं इसमें हमने इस पूरी इक्वेशन को बॉक्सेस के अंदर बंद कर दिया। ये एफ ई है, ये एच टू ओ है, ये एफ ई थ्री ओ फोर है प्लस एच टू है। पूरी की पूरी इक्वेशन को किसमें बंद कर दिया, बॉक्सेस में, अलग से दिखाने के लिए। इसको हमने इक्वेशन 1.4 लिया, इसको 1.5 लिया। स्टेप 2 में हम देखेंगे list the number of atoms of different elements present in the unbalanced equation. ये जो अनबैलेंस इक्वेशन है इसमें हम देखेंगे number of atoms of different element, क्या कितने कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं वो हम देखेंगे। एक टेबल बना के, जैसे कि हमने पिछली बार भी किया था, एक इक्वेशन जब बैलेंस थी उसमें देखा था, एलिमेंट्स लिए हमने number of atoms in left hand side, left hand side में कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं, number of atoms in right hand side. तो हमने आयरन लेके चल रहे थे, आयरन के अंदर लेफ्ट हैंड साइड में एक ही आयरन है, राइट हैंड साइड में आयरन देख रहे थे हम तीन हैं। हाइड्रोजन लेफ्ट हैंड साइड में दो हैं, राइट हैंड साइड में भी एच टू दो हैं, यहाँ पर देखो एच टू है। ऑक्सीजन की बात करें, ऑक्सीजन यहाँ पर एक ही है लेफ्ट हैंड साइड में, तो राइट हैंड साइड में यदि हम देखें ऑक्सीजन चार है, ओ फोर, तो यहाँ पर हमने चार लिख दिया। तो ये जितने भी एलिमेंट्स हैं स्टेप 1 और स्टेप 2 में हमने बताया कि कोई भी जो केमिकल रिएक्शन है उसको जब हम बैलेंस करेंगे तो पहले बॉक्सेस में लिख देंगे और दूसरे बार हम क्या करेंगे स्टेप 2 के अंदर एक टेबल बनाएंगे, उसमें बताएंगे कि लेफ्ट हैंड साइड में कितने एलिमेंट हैं किसी भी एटम के और राइट हैंड साइड में कितने एलिमेंट हैं किसी भी इक्वेशन के। काफी सारे लंबे स्टेप्स हैं, हम इसको वन बाय वन सभी स्टेप्स को हम यहाँ पे स्टडी करेंगे।